देखते हैं दिन भर नबंबर मा के अंत में मौसम ने अपना रुख दिखाना शुरू कर दिया गुरुवार को जहां बादल चाहे रहे वहीं चुटपट वर्षा वसर्ध हफाओं ने भी लोगों को ठंड का एहसास कराया इंडियन मेट्रिलाजिकल डिपार्टमेंट की माने तो अगले दो दिनों तक बादल चाहे रहेंगे वह कोहरे की आशंका बनी रहेंगे इस समन में सरीवन समाधाता से बात करते हुए जिला आपता विशेशा के गौन्दम गुपता ने बताया यह मौसम का परिवर्थन पिछले दो दिनों से लगातार हलके हलके बादल थे लेकिन आज एक चुटपुट सी वर्षा भी हुई है और अभी यह मौसम अगले दो दिनों तक का पुरवानुमान आईमडी दोरा परापते हो से रुसार रहेगा साथी चुटपुट वर्षा हुई है इसे यह अनुमानी किया जा सकता है कि थोड़ा सा अगले दिनों तक उस डेंस फॉक की भी सिचुएशन अराइज होगी घरे गहने कोहरे की इस्तितिय ही अराइज होगी तो अभी अगले दो दिनों तक थोड़ा मौसम इस प्रकार बना रहेगा लेकिन आउट्सकर्ट में हमें कोहरे भी मिलेंगे जो हमारा जो तराइबल्ड का छेतर है दिखे आपकी चैनल के माधिन से मैं यही अन्रोद करूँगा कि डेंस फॉक की सिचुएशन में गाड़ियों की हैडलाइट सौर करके ही गाड़ियां चलाई जाए जिसे की आने जाने वाले लोग एक दूसरे को देख सकें सिचुएशन को नॉर्मल कर सकें साथ ही गरम कप अपड़े पहने और विशेश रूप से बच्चों का ख्याल लखें इस मौसम परिवर्तित हो रहा है तो सहजी जुकाम की संबावना है इस मौसम में रहेंगी